So guys Samsung Galaxy M40 का तो काफी सारा हाइप चली रहा इंडिया में और दोस्तों एफोन लाउंच होने वाला है 11 दून 2019 को सच्छे बचे साम को और दोस्तों इसके जो मैं पहला चीज कहना चाहूंगा इस वीडियो में और दोस्तों इस चीज को मैं क्यो मोला हूँ चले दोस्तों में वीडियो में जान लेते हैं So first thing first आप चैनल पे नए आओ तो चैनल को सब्सक्राइब करो काफी सारे फोन के वीडियो में आपको इस तरह देती रहता हूं और वो भी इसी रेंज के आसफास आएगा और कॉरिंग गोलियर ग्लास 5 को प्रोडेक्शन मिल जाएगा रियल्मी X के स्क्रीन में ठीक हो लेकिन यहां पे समसंग आपको कोई प्रोडेक्शन नहीं दे रहा है प्लस उसके साथ आपको IPS डिस्पले दे रहा है वो भी 20,000 के रेंज में 20,000 के असफास के रेंज में तो यह सबसे पहली प्रोब्लम आ जाती है दोस्तों अब दिखते हैं सबस्तों प्रोसेसर के बारे में तो snapdragon 675 को प्रोसेसर लगा है 11 नमीटर के टेक्नोलजी के साथ और 1.2 का support मिल जाता है जिसमें 1 UI जो की यूज होता है आपके Samsung में वह ही यूज होने वाला है दोस्तों और दोस्तों camera के बात कर लें तो triple camera setup है उसके साथ है दोस्तों जो main camera है वो main sensor है 1.7 मुलाब F 1.7 के साथ 32 megapixel का camera sensor है उसके साथ है दोस्तों दो camera और है तो एक है दोस्तों ultra Realme X को देखोगे तो 48 megapixel के आपको camera मिलेगा वो भी IMX 586 sensor के साथ अब दोस्तों Samsung के 32 megapixel camera इसमें sensor को अभी reveal नहीं किया गया मतलब अभी पता नहीं चला है कौन सा sensor लेकिन दोस्तों IMX 586 तो बिलकुल नहीं और यह sensor जो Realme X में लगा है वो काफी अच्छा आपको दे देता है और दोस्तों के साथ साथ बात करें दोस्तों video recording के तो slow motion 960 fps आपको मिल जाता है Realme X में जबकि यहां पे आपको Samsung M40 में कुछ भी नहीं मिलता है और Realme X में दोस्तों 120 fps का 180p recording में मिल जाता है जो कि दोस्तों M40 में आपको नहीं मिलेगा, M40 में मिलेगा आपको 1080p 30 fps only तो दोस इसलिए हम लोग जाते हैं front camera के और तो दूनों में 16 वाइपक्सल है लेकिन यहां पे आपको Samsung Galaxy M40 में 16 वाइपक्सल का punch hole camera मिल जाता है जिसका F2.2 aperture है और दोस्तों इसके साथ एक बहुत ही बड़ी problem यहां पे आजाती है Samsung Galaxy M40 में उसमें कोई headphone jack आपको देखने को नहीं मिल जाता है और दोस्तों के साथ बैटरी के बात करें तो 3500 mAh की lithium polymer battery है दोस्तों उसके साथ आपको 50 watt का first charger मिल जाता है तो यह third problem है मतलब यह third problem की हो है क्योंकि दोस्तों जो realme X है आपका वह भी आप दोस्तों आपको 3700 mAh की lithium polymer battery देता है उसके साथ आपको VOOC 3.0 का 20 watt का first charger मिल है और इसके साथ 20 watt का first charger realme X में मिल ला है और यहां पे M40 में आपको 15 watt का सिर मिल ला है तो आप comparison कर सकते हो काफी competitive नहीं है phone और दोस्तों उसके साथ है इसे good thing जो है आपकी जो Samsung Galaxy M40 की है वह है तोस्तों इस screen ही आपका एक speaker है तोस्तों क्योंकि इसमें speaker अलग से नहीं है वह जो screen है आपका ना वही vibrator के आपको sound produce करता है तो यह अची technology लगा दी है और दोस्तों यह आता है दो color में black और blue तो आप इसे दो color में खरीच सकते हैं दोस्तों price expected की बात करें तो 20,000 के आज पास Indian rupees में आ जाएगा जो की Realme X के around ही आता है तो दोस्तों मैं personally आपको recommendation करना हो अगर आप मुझे एक दोस्त मानते हो ना भाई मानते हो तो बात को मेरे माल लेना Realme X का वेट कर लो इस phone को मैं नहीं recommend कर रहा हूँ because यह phone competitive नहीं अपने price range के हिसाफ से अगर दोस्तों इसका price 15,000 के आसपास रहता तो मैं आपको बोल देता कि जाओ इसे purchase कर लो लेकिन इस price पर दोस्तों जो 20,000 के आसपास है इसे मैं नहीं recommend करता हूँ दोस्तों और वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा आप जल्दी से comment section में बताओ आपको कौन सा phone पसंद है दोस्तों वो सारे चीज़े बताओ और Realme X की वीडियो भी आने वाली है दोस्तों चैनल को subscribe कर लो अग